सब्सक्राइब कीजिए DHEYYA IAS channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हाल ही में लोकसभा में महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय क्रेच योजना के तहत संचालित शिशुगृहों से संबंधित सूचना जारी की गई। राष्ट्रीय क्रेच योजना के बारे में आपको बताएं तो राष्ट्रीय क्रेच योजना एक केंद्र सरकार की योजना है जो 1 जनवरी 2017 से अपने वजूद में है। इस योजना को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के जरिए संचालित किया जा रहा है। राष्ट्रीय क्रेच योजना को इससे पहले राजीव गांधी राष्ट्रीय क्रेच योजना के नाम से जाना जाता था। इसका मकसद कामकाजी महिलाओं के ऐसे बच्चों जिनकी उम्र 6 महीने से लेकर 6 साल तक की है, उनको दिन भर देखभाल की सुविधा मुहैया कराना है। ये कानून उन सभी संस्थानों पर लागू होता है जहां 10 या उससे ज्यादा कर्मचारी कार्यरत हैं। ये कानून उन सारे संस्थाओं में क्रेच की सुविधा को अनिवार्य बनाता है जहां 50 या उससे ज्यादा कर्मचारी कार्यरत हैं। सरकार ने अपने दिशा निर्देशों में किसी भी बाहरी शख्स जैसे प्लम्बर, ड्राइवर या इलेक्ट्रीशियन का प्रवेश इन शिशुगृहों में बच्चों की मौजूदगी के दौरान निषिद्ध घोषित किया है। ये शिशुगृह 8 से 10 घंटों के लिए खुला रहना चाहिए और अगर किसी संस्थान में कर्मचारी शिफ्ट में काम करते हैं तो शिशुगृह भी शिफ्ट के हिसाब से चलना चाहिए। इन शिशुगृहों में हर एक बच्चे के हिसाब से 10 से 12 वर्ग फीट की जगह होनी चाहिए, जिससे बच्चों को खेलने, आराम करने या सीखने में कोई तकलीफ ना हो। शिशुगृहों को किसी असुरक्षित जगह के आसपास नहीं होना चाहिए, जैसे खुली नालियां, गटर या कूड़ादान आदि। योजना की खास बातों पर गौर करें तो इनमें कामकाजी महिलाओं के बच्चों को सोने की सुविधा के साथ अन्य बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराना है। इनमें 3 साल से कम उम्र के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा और प्रोत्साहन, जबकि 3 से 6 साल की उम्र वाले बच्चों के लिए प्री स्कूल शिक्षा की व्यवस्था करना, बच्चों के चहुमुखी विकास की निगरानी करना, स्वास्थ्य जांच और टीकाकरण की सुविधाएं उपलब्ध कराना जैसी सुविधाएं शामिल हैं। इस योजना के मद्देनजर क्रेचेस को कुछ दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। इनमें क्रेच को एक महीने में 26 दिन या हर रोज 7.5 घंटे खोलना, क्रेच कर्मचारियों की न्यूनतम योग्यता मानदंड निर्धारित करना, जिनमें मुख्य कर्मचारियों हेतु कक्षा 12वीं एवं सहायक कर्मचारी की न्यूनतम योग्यता कक्षा 10वीं तक होनी चाहिए। इसके अलावा एक शिशुगृह में बच्चों की संख्या और कर्मचारियों की कितनी संख्या होनी चाहिए, इनका भी सिलसिलेवार ब्यौरा इस योजना में दिया गया है।
इस योजना के अनुसार कामकाजी महिलाओं को शिशु गृह में हर महीने कुछ शुल्क भी जमा कराना होगा, जिसकी धनराशि का निर्धारण उनकी आर्थिक स्थिति के हिसाब से किया जाएगा। योजना में उन कामकाजी महिलाओं जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही हैं, उन्हें शिशु गृह में हर महीने एक बच्चे पर 20 रुपए की शुल्क अदायगी करनी होगी। बारह हजार रुपये प्रति माह तक की आमदनी वाले परिवार के लिए ये शुल्क सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से लिया जाएगा, जबकि इससे ऊपर की आमदनी वाले परिवारों को ये शुल्क दो सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से देना होगा। इस योजना में शिशुगृह की सुविधा उपलब्ध कराने वाले संस्थानों के लिए भी कुछ जरूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिनमें शिशुगृह को एक महफूज जगह पर होना चाहिए, साथ ही साथ इन बच्चों के लिए अनुकूल भी होना चाहिए। इसके अलावा क्रेच की सुविधा आमतौर पर घरों या माओं के कार्यस्थल के नजदीक होना चाहिए, जिससे माताओं को अपने बच्चों को स्तनपान कराने में आसानी रहे। इसके अलावा बच्चों से जुड़ी किसी परेशानी के आने पर क्रेच के नज़दीक होने पर आसानी से माता या पिता से संपर्क किया जा सकेगा। इसके अलावा बच्चे के बीमार होने पर उसे आसानी से घर भी पहुंचाया जा सकता है। इसके अलावा इससे क्रेच के कर्मचारियों को भी बच्चों की पूछताछ में आसानी रहेगी। इस योजना में इस बात का भी जिक्र है कि शिशु गृह को चलाने में किसी स्थानीय महिला मंडल, स्वयं सहायता समूह, स्थानीय निकायों के सदस्यों इत्यादि की भी मदद ली जा सकती है। देश भर में मौजूद शिशु गृहों की संख्या की बात करें तो 11 मार्च 2020 तक इस योजना के तहत पूरे देश में 6,453 शिशु गृह चलाए जा रहे थे। नीति आयोग इस योजना का मूल्यांकन तीसरे पक्ष से कराती है। इन सब प्रावधानों के बावजूद भी भारत में कामगार महिलाओं के लिए शिशुगृहों की संख्या अभी भी उतनी नहीं है जितने की जरूरत है। केंद्र और राज्य सरकारों को चाहिए कि वो इन नियमों को सख्ती से इनका पालन करें ताकि कामकाजी महिलाओं को अपने बच्चों को लेकर कोई दिक्कत न महसूस हो और उनकी कार्यशैली पर भी कोई असर न पड़े। भारत जैसे देश में जहां कई महिलाओं को बच्चों को जन्म देने के बाद इनके पालन पोषण के चलते अपनी नौकरी छोड़नी पड़ती है, ऐसे माहौल में जहां भारत की अर्थव्यवस्था पर असर पड़ता है तो वहीं महिलाओं के समावेशी विकास पर भी एक सवाल या निशान लग जाता है। ऐसे में राष्ट्रीय क्रेच योजना एक सराहनीय कदम है।